Hello guys, welcome to 9D production. मैं हूं dikshant और आप देख रहे हैं inside a movie. अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। इस वीडियो में हम बात करेंगे 2012 की French film what the day owes the night के बारे में, जो यास्मीना खादरा की लिखी नॉवेल पर आधारित है और कहानी है यूनस नाम के एक आदमी की जिसने अल्जीरिया में अपना बचपन बिताया और अपने देश में हो रहे वॉर के बीच उसने अपने प्यार को जिंदा रखा। 1970 में यूनस के कहने पर उसके दोस्त ने एक औरत का पता लगाया जो कई सालों से यूनस को देखने से भी इनकार कर रही है। जब यूनस उससे मिलने गया तो उसने देखा कि वो अपने बेटे के साथ है। यूनस उससे मिलने की हिम्मत तो नहीं जुटा पाया, पर उस बच्चे को देखकर यूनस को अपना बचपन याद आया। 1939 में वो अल्जीरिया में अपने परिवार के साथ रहता था। यूनस के पिता ईसा गेहूं की खेती करते थे और उन खेतों से ही उनके घर का गुजारा चलता था। ईसा ने एक शेख से पैसे उधार लिए थे जिसे उन्होंने अब तक चुकाया नहीं था और वो शेख उधार माफ करने के बदले उनके खेत पाना चाहता था। पर जब ईसा ने खेत की जमीन बेचने से इनकार कर दिया तो उस शेख के आदमियों ने सारी खेती और उस जमीन को तबाह कर दिया। अब क्योंकि उनके पास एक पैसा भी नहीं बचा था, उन्होंने अपना घर बेचकर पास के शहर ओरान में नई जिंदगी शुरू करने का फैसला किया। 10 साल की उम्र में यूनस अपने सामने एक नई दुनिया देख रहा था। ईसा के बड़े भाई मोहम्मद ओरान में रहते हैं और उन्हें एक आदमी ने ईसा के उस शहर में आने की खबर दी। मोहम्मद उस शहर में फार्मासिस्ट का काम करते हैं। ईसा ने मोहम्मद से बात करना बंद कर दिया था क्योंकि उन्होंने एक फ्रेंच पियानो टीचर मैडलीन से शादी कर ली थी। मैडलीन चाहती थी कि ईसा का परिवार उन्हीं के साथ रहे, पर ईसा ने कोई भी मदद लेने से इनकार कर दिया और उसी झोपड़े में रहने का फैसला कर लिया। ईसा एक खुददार आदमी था जो अपने परिवार का खुद ध्यान रखना चाहता था और इसीलिए वो बाजार में काम ढूंढने निकला। वो अलग अलग मुश्किल काम करने लगा, पर चाहे जितने भी काम वो एक साथ कर ले, दिन के अंत में हाथ में जो पैसे आते थे वो उसके परिवार का पेट भरने के लिए काफी नहीं थे। यूनस अपने पिता की मदद करना चाहता था, जिसके लिए अपने दोस्त के साथ मिलकर उसने चिड़िया पकड़कर उन्हें बेचना शुरू किया। पर यह बात ईसा को अपनी बेइज्जती लगी क्योंकि उसके हिसाब से जो आदमी अपने परिवार के लिए कमा नहीं सकता वो किसी लायक नहीं होता। अपने अंदर का दर्द और गुस्सा वो यूनस पर निकालने लगा और एक दिन हार कर ईसा अपने भाई मोहम्मद के पास गया। उसने यूनस को अपने भाई के हाथों में सौंप दिया क्योंकि वो उसे पाल नहीं सकता था और मोहम्मद ने उसकी जिम्मेदारी उठा ली। यूनस के घर आने से मैडलीन बहुत खुश थी और प्यार से उसने यूनस का नाम बदलकर जोनस रख दिया।
ईसा हर वक्त शराब के नशे में रहने लगा और दूसरी ओर योनस अपनी माँ और बहन के उसके पास आने की उम्मीद में जी रहा था। एक दिन उसकी मुलाकात एमिली नाम की मेडलिन की एक स्टूडेंट से हुई, जिससे जल्द ही उसकी दोस्ती भी हो गई। मैडलीन के जरिए जोनस फ्रांस का हिस्सा बनने लगा था और अपने परिवार से सिर्फ 1 किलोमीटर दूर होने के बावजूद उसे उनके बीच की दूरियां बहुत ज्यादा महसूस होने लगी। मोहम्मद ने उससे बात की और उसे समझाया कि उसके पिता मेहनती और बहादुर है, इसीलिए उसे अपने पिता पर गर्व होना चाहिए। एक दिन उन्हें बिना बताए जोनस अपने परिवार से मिलने चला गया और अपनी बहन के लिए एक गुड़िया ले गया, पर फिर अपने बेटे की भलाई के लिए उसकी मां ने उससे कहा कि उसकी जिंदगी दूसरे घर में बेहतर गुजरेगी और उसे वहीं जाकर रहना चाहिए। वहां से लौटते हुए जोनस ने देखा कि उसके पिता की शराब की वजह से हालत बहुत बुरी है और डरकर वो वापस मोहम्मद के घर चला गया। इन परेशानियों में जोनस को सिर्फ एमिली के साथ अच्छा लगता था और एमिली भी उसे पसंद करने लगी थी। एक दिन पुलिस ने अचानक मोहम्मद को उसके पॉलिटिकल बिलीफ्स के चलते गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि उस वक्त अल्जीरिया पर फ्रांस हुकूमत कर रही थी और वो आज़ादी की चाह रखता था। उनके घर की तलाशी के दौरान अचानक वहां बमबारी शुरू हो गई और कई लोगों की मौत हो गई। मैडलीन को पता चला कि जोनस की मां और बहन भी उस हमले में मारे गए, पर इस बारे में वो जोनस को बताना नहीं चाहती थी। जोनस के पिता भी शराब के नशे में डूबकर कई दिनों से गायब थे और उनकी कोई खबर नहीं मिली थी। कुछ दिनों बाद मोहम्मद रिहा हुआ, पर उसे रिहा सिर्फ इसलिए किया गया ताकि वो अपने जैसे अरबी लोगों की नजर में एक गद्दार बन जाए। उसने जोनस को उसकी माँ और बहन की मौत की खबर दी और वो लोग वहां से दूर जाने की तैयारी करने लगे। एमिली से अलविदा कहकर जोनस मोहम्मद और मैडलीन के साथ उस शहर से दूर एक छोटे इलाके रियो सलाडो में रहने गया। उस जगह फ्रेंच लोगों के अलावा स्पेनिश, जूस और अरबी लोग साथ रहते थे। मोहम्मद और मैडलीन के खुद के कोई बच्चे नहीं थे, इसीलिए उन्होंने जोनस को अपने खुद के बेटे की तरह पालना शुरू कर दिया। उस जगह जोनस की इजाबेल नाम की एक लड़की से दोस्ती हुई जो हर वक्त उसके साथ रहने लगी। पर जब उसे ये पता चला कि उसका असली नाम योनस है और वो एक अरबी है, तो उसने अपनी दोस्ती उससे तोड़ दी। स्कूल में मौजूद 3 लड़के जॉन क्रिस्टोफ, फाब्रिस और सिमोन उसे परेशान करने लगे, पर उसने टीचर से उनकी शिकायत नहीं की और उन्हें बचाने के लिए शुक्रिया अदा करके उन तीनों ने जोनस से दोस्ती कर ली और उनकी दोस्ती कई सालों तक टिकी रही। इसाबेल भी उनके ग्रुप का हिस्सा थी पर इसाबेल का भाई अरब्स को नौकर समझता था। अपने लिए काम कर रहे अरब लड़के जलोल की उसने सबके सामने बेइज्जती की, जो देखकर जोनस को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और वो वहां से चला गया। तब उसकी मुलाकात एक फ्रेंच औरत से हुई जिससे जोनस की नजर नहीं हटी। कुछ वक्त बाद उसके दोस्त भी वहां आ गए और वो भी उस औरत को देखने लगे। जॉन क्रिस्टोफ ने बताया कि वो औरत मिसेस क्लेयर है जिनका डिवोर्स हो चुका है। मिसेस क्लेयर अगले दिन जोनस से मिलने उसकी दुकान पर आई और कुछ दवाइयां उसने जोनस को अपने घर लाने के लिए कही। जब वो दवाइयां लेकर उनके घर गया तो वही हुआ जैसा उसने सोचा था। पर अगले दिन अपने दोस्तों से मिलकर जब जोनस वापस वहां गया तो क्लेयर ने उससे कहा कि जोनस जिसे प्यार समझ रहा है वो सिर्फ एक गलती थी और इसीलिए उसे उनके बीच के रिश्ते को भूलकर आगे बढ़ना होगा। जोनस इस बात से बिल्कुल खुश नहीं था और सोचने लगा कि उसके अरब होने की वजह से लोग उसे अपने से दूर करते हैं और यही बात उसने इसाबेल से भी कही। इसाबेल के भाई ने एक नया कैफे शुरू किया था जिसे देखने एक खूबसूरत लड़की आई और हर कोई उसे देखने लगा। वो लड़की सिर्फ जोनस को देख रही थी और इसीलिए वो उससे बात करने गया। उन दोनों ने पहली नजर में ही एक दूसरे को पसंद कर लिया और वो दोनों डांस करने लगे। तब उस लड़की ने बताया कि वो कोई और नहीं, जोनस की बचपन की दोस्त एमिली है और ये बात जानकर जोनस बेहद खुश हो गया। कुछ देर बाद एमिली अचानक गायब हो गई और जोनस और उसके दोस्त उसे हर जगह ढूंढने लगे, पर वो उन्हें कहीं नहीं मिली। अगले दिन फाब्रीस उसका पता ढूंढ कर ले आया और अपने सारे दोस्तों को उसके घर ले गया। तब जोनस को पता चला कि एमिली क्लेयर की बेटी है। जोनस ये जानकर बिल्कुल खुश नहीं था और एमिली को समझ आ गया कि कोई बात उसे परेशान कर रही है। एमिली की माँ भी कोशिश कर रही थी कि एमिली जोनस के करीब ना आए और जब एमिली ने उस रात उन्हें बताया कि वो जोनस से प्यार करती है तो वो इस बात से परेशान हो गई। अगले दिन एमिली जोनस से मिलने वाली थी, पर उसकी माँ ने जोनस को रोक लिया और उसे अपने साथ ले जाकर उससे कहने लगी कि उनके बीच जो कुछ हुआ वो पाप था और इसीलिए वो एमिली के साथ कोई रिश्ता नहीं रख सकता। अगर उसने ऐसा किया तो वो एमिली को सारा सच बता देगी। तब जबरदस्ती उन्होंने उससे वादा लिया कि वो एमिली को कभी छुएगा भी नहीं और ना ही उसे अपने प्यार के जाल में फंसाएगा। एमिली जब उस दिन मैडलीन से मिलने उसके घर गई तो पियानो बजाते हुए उसने देखा कि जोनस उसे इग्नोर कर रहा है और उसे भी समझ आ गया कि जोनस उसे अपने से दूर करने लगा है। जोनस के इस बर्ताव से नाराज होकर वो जॉन क्रिस्टोफ के करीब जाने लगी और इससे सिर्फ जोनस को ही नहीं फाब्रीस को भी तकलीफ होने लगी जो उससे प्यार करने लगा था। जोनस जानना चाहता था कि एक फ्रेंच कैथोलिक और अरब होने के बावजूद मैडलीन और मोहम्मद साथ कैसे रहे, तो मैडलीन ने बताया कि उनके परिवार ने भी उनका साथ छोड़ दिया था, पर सच्चा प्यार होने की वजह से वो दोनों हर तकलीफ से लड़ पाए और इसीलिए आज बिना किसी पछतावे के वो दोनों साथ रहते हैं। एमिली ने गुस्से में जॉन क्रिस्टोफ के साथ रिलेशनशिप तो शुरू कर लिया था, पर वो प्यार अब भी जोनस से करती थी।
एक दिन जोनस को पता चला कि इसाबेल के भाई ने जलूल को बुरी तरह पीटा है, जिसके बाद वो उसे उसके घर तक छोड़ने गया। जलूल ने उस दिन उसे याद दिलाया कि जोनस भी एक अरब है और उसका असली नाम यूनस है, और उसने ये भी कहा कि उसे अपने लोगों की तकलीफों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। एक रात जॉन क्रिस्टोफ ने एमिली को ये कहते हुए सुन लिया कि वो सिर्फ जोनस से प्यार करती है, और यह सुनते ही वो अपना आपा खो बैठा। उसने एमिली को तो छोड़ दिया, पर साथ ही साथ जोनस के साथ की अपनी दोस्ती को भी तोड़ दिया और बिना कुछ बताए वो अपने घर से चला गया। कई दिनों तक वो किसी को नहीं मिला और फिर एक दिन इसाबेल ने बताया कि गुस्से में उसने वॉर में हिस्सा ले लिया है और इस बात के लिए वो जोनस और एमिली को दोषी ठहराने लगी। जोनस भी पढ़ाई के लिए रियो छोड़कर फिर से शहर के लिए निकल गया और अपने पीछे एमिली को अकेला छोड़ गया। वक्त बीतता गया और जोनस को शहर में आकर 4 साल हो गए। एमिली और वो एक दूसरे से चिट्ठी लिखकर बातें करने लगे, पर जोनस ने उसी शहर में रहने का फैसला कर लिया। फाब्रीस को हेलेन नाम की लड़की से प्यार हो गया। सिमोन ने क्लेयर की मदद से अपना डिजाइनर स्टोर शुरू कर लिया। इसाबेल जॉन क्रिस्टोफ के इंतजार में जीने लगी और मैडलीन और मोहम्मद बढ़ती उम्र से थकने लगे। और एक दिन जोनस को मोहम्मद को संभालने के लिए रियो वापस लौटना पड़ा, क्योंकि उसे खबर मिली कि वो कोमा में चला गया है। अपने घर वापस लौटने के बावजूद जोनस अब भी एमिली को अपना नहीं सकता था और इस बात से वो दोनों ही परेशान थे। जॉन क्रिस्टोफ वॉर से लौटकर आ गया था, पर अब भी उसने जोनस को माफ नहीं किया था। जब उसने सबको बताया कि वो इसाबेल से शादी करने वाला है, तब एमिली ने सबसे कहा कि वो और सिमोन भी शादी करने वाले हैं। सिमोन जानता था कि एमिली जोनस से प्यार करती है और यही बात उसने जोनस से माफी मांगते हुए कही और कहा कि वो हमेशा एमिली का ध्यान रखेगा। पर अब जोनस एमिली को हमेशा के लिए खोने वाला था और इसलिए उस रात एमिली जोनस से मिलने आई और उसके पास आकर रोने लगी। वो समझ नहीं पा रही थी कि जोनस अब भी कुछ कह क्यों नहीं रहा, पर जोनस ने इस बात का भी कोई जवाब देने से इनकार कर दिया। कुछ दिनों बाद एमिली की शादी हो गई और उस दिन जोनस की परेशानियां बढ़ती गई, क्योंकि उसी रात उसे पता चला कि मोहम्मद कोमा से बाहर आ गया है, पर वो किसी को मिल नहीं रहा। जोनस और मैडलीन उसे हर जगह ढूंढने लगे। तब उन्हें वो अकेले टहलते हुए मिला। टहलते हुए उसने जोनस से आखिरी बार बात की और कहा कि अगर कोई उससे प्यार करे तो उसे कभी उसे छोड़ना नहीं चाहिए। ये बात कहते ही मोहम्मद थक कर वही सोने लगा और मैडलीन और जोनस के हाथों में उसने अपनी आखिरी सांसें ली। उस शाम जलूल और उसके जैसे कई लोगों ने आजादी की लड़ाई लड़नी शुरू की और वो अरब लोग फ्रेंच लोगों की नजर में डाकू बन गए और अल्जीरिया में वॉर का माहौल होने लगा। फाब्रीस एक जर्नलिस्ट बन गया था जो जानता था कि दुनिया बदल गई है और अल्जीरिया उनका देश नहीं रहा, पर जॉन क्रिस्टोफ उसे ऐसी सोच रखने के लिए गद्दार मानने लगा था और वो अपना देश अरब लोगों को देना नहीं चाहता था।
एक रात जलूल अपने घायल लीडर को लेकर जबरदस्ती जोनस के घर आ गया और उसे और मैडलीन को बंदी बनाकर उसका इलाज करने के लिए कहने लगा। अगले दिन पुलिस को ये खबर मिल गई कि जोनस ने डाकुओं को ठीक किया है और उनकी मदद की है और इसीलिए जोनस को गिरफ्तार कर लिया गया। पर कुछ वक्त बाद उसे इसाबेल के पिता ने बचा लिया और रिहा करवा लिया। तब उन्होंने उससे कहा कि फ्रेंच लोगों के यहाँ आने की वजह से ही इस जमीन पर तरक्की हुई है और उनके बिना यहाँ कुछ नहीं बचेगा। इसके जवाब में जोनस ने कहा कि फ्रेंच लोगों के यहाँ आने से पहले लोगों के पास कुछ नहीं था, पर वो लोग खुश थे क्योंकि तब उनकी जमीन उन्हीं के पास थी। मैडलीन को डर लगने लगा कि वो भी एक फ्रेंच है, इसीलिए उसे भी मार दिया जाएगा। और फिर उसे संभालते वक्त जोनस की नजर एक आग पर पड़ी जो एमिली के घर में लगाई गई थी। बिना वक्त गवाए वो उन्हें बचाने वहां चला गया, पर वहां जाकर उसे पता चला कि सिमोन मारा गया है। एमिली को अब उससे नफरत होने लगी थी और उस रात के बाद उसने जोनस की शक्ल देखने से भी इनकार कर दिया था। जोनस को सिमोन के फ्यूनरल पर भी आने की इजाजत नहीं दी गई और अगले 7 सालों तक अल्जीरियन और फ्रेंच लोग पागलों की तरह एक दूसरे को मारने लगे। 1962 में फ्रेंच लोगों को पूरी तरह अल्जीरिया से निकाल दिया गया। जोनस अब फिर योनस बन गया था और उसके कहने पर जलूल ने जॉन क्रिस्टोफ को जिंदा छोड़ा, जिसके बाद वो इसाबेल के साथ वो देश छोड़कर चला गया। इसाबेल ने बताया कि एमिली ओरान चली गई है, जहां से वो फ्रांस लौटने वाली है, और ये जानते हुए भी कि वो शहर एक जंग का मैदान है, योनस उसे ढूंढने वहां चला गया। पर अब योनस को बहुत देर हो चुकी थी और एमिली उसके पास रुकने को तैयार नहीं थी। वो वापस अपने देश चली गई और सालों तक योनस एमिली से बात नहीं कर पाया। वो उसे चिट्ठियां लिखता गया, पर एमिली ने कोई जवाब नहीं दिया। पर योनस का ये इंतजार 2010 में खत्म हुआ, जब एमिली के बेटे मिशेल ने उसे अपने पास बुला लिया। मिशेल ने बताया कि योनस के सारे दोस्त उससे मिलना चाहते हैं, पर उनसे मिलने की जगह वो एमिली की कब्र को देखने चला गया। मिशेल ने तब उसे एमिली की लिखी चिट्ठी दी, जिसमें एमिली ने लिखा था कि वो आज तक योनस की लिखी चिट्ठियां पढ़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाई, पर अब उसने उसे माफ कर दिया है और वो चाहती है कि योनस भी उसे माफ कर दे। योनस को वो माफी मिल गई जो वो सालों से चाहता था और फिर उसे वो दोस्त भी मिल गया जिसे उसने सालों पहले खो दिया था। जॉन क्रिस्टोफ वहां आ गया और एक दूसरे को माफ करके उन दोनों में फिर से दोस्ती हो गई। अल्जीरिया में हुई लड़ाई कोई नहीं भूल पाया और हर किसी ने अपना सब कुछ उस लड़ाई में खो दिया। वो पूरा देश और उस देश के सारे लोग बदल गए, पर उन सब ने सिर्फ अच्छी यादें अपने पास रखने का फैसला किया। योनस ने भी अपने आखिरी दिनों में यही यादें याद रखी, पर क्योंकि योनस ने अपने इकलौते प्यार को छोड़ दिया, उसने अपनी सारी जिंदगी सिर्फ पछतावे में बिताई और उसे कहीं सुकून नहीं मिला। Thank you for watching the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।